Hartalika Teej के पावन पवित्र व्रत की आप सभी को शुभकामनाएँ। वीडियो में पूजा सामग्री देखेंगे, कुछ चीज़ें आपको आवश्यक रूप से जो है निश्चित स्वरूप में खरीदनी चाहिए। कुंवारी लड़की हो या सुहागिन महिलाएँ, उनके लिए यह पूजा बहुत बड़ी पूजा मानी जाती है। बिना व्रत के किसी कारण से शारीरिक दुर्बलता है या कोई ऐसी स्थिति है कि आपके क्षेत्र में पूजा नहीं की जाती है, तो भी आपको कोशिश करनी चाहिए कि इस दिन साधारण सरल तरीके से, जैसे कि पार्थिव अर्थात मिट्टी के शिवलिंग बनाकर या उनकी पार्थिव मूर्ति बनाकर पूजा का विधान है, तो आप जरूर से करें। मनोकामना पूर्ति में बहुत सहायक यह माना जाता है। सबसे पहले इस पूजा सामग्री में आप अच्छी तरह से सुसज्जित हो जाइए, सोलह श्रृंगार कर लीजिए। तत्पश्चात जो मिट्टी के शिवलिंग है वह इस पूजा और व्रत कथा में कहा जाता है आवश्यक रूप से रखने चाहिए। अगर किसी कारण से नहीं कर सकते तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो मैंने शिवलिंग का निर्माण किया है संक्षिप्त स्वरूप में, और साथ ही आप सभी जानते होंगे इस दिन फुलेरा अर्थात पांच फूलों की माला आपको पूजा सामग्री में रखनी चाहिए। इस तरह से कनेर के, के कनेर के, गुड़हल के या कोई से भी आपको फूल मिलते हैं तो जहाँ पर भी आप पूजा करेंगे इस तरह से पांच फूलों की माला आपको अच्छी तरह से यहाँ पर सुसज्जित करनी चाहिए, लटकानी चाहिए। फुलेरा बांधना सभी मनोरथ सिद्ध करने में सहायक होता है और इस पूजा में सबसे श्रेष्ठ यह माना जाता है। तो पांच फूलों की माला आप पहले से इस तरह से तैयार कर कर इनका प्रबंध करें। यह छोटी सी पूजा नहीं, बहुत बड़ी पूजा मानी जाती है। इस दिन आपको कोशिश करनी है कि आप एक कलश की स्थापना कर सकें। श्री कलश भी कर सकते हैं, दीप कलश भी स्थापित कर सकते हैं। किसी कारण से अगर आपके नहीं किया जाता है तो कोई दिक्कत नहीं, इस जगह पर आप एक दीप प्रज्वलित कीजिएगा। कलश के अंदर डालने के लिए हल्दी की गांठ हमें आवश्यकता पड़ेगी, एक रुपये का सिक्का, थोड़ा सा अक्षत और दुर्वा अलग से पुष्प रख लीजिएगा इसके अंदर डालने के लिए। उसके मुख पर आपको जो है कंठ पर मौली बांधनी चाहिए। उसके ऊपर रखने के लिए एक पूर्ण पात्र अर्थात चावल से बना हुआ बर्तन रखना कलश के ऊपर, और साथ ही आप आम के या अशोक के पत्ते भी रखिएगा। इस पूजा में नारियल जरूर से समर्पित करना चाहिए, बहुत शुभ माना जाता है संतान प्राप्ति, रोग कर्ज मुक्ति के लिए। यज्ञोपवीत अर्थात जनेऊ भी आप जरूर से रखिएगा। थोड़ा ज़्यादा चावल की आवश्यकता पड़ेगी क्योंकि अष्टदल कमल बनाएंगे या आप जो है जो भी आपके पास पूजा के जो भगवान जी निमित्त है या किसी भी स्वरूप में चावल थोड़ा ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी, वह भी रखिएगा। इस पूजा में आवश्यक रूप से कहा जाता है हमें चने जो है भगवान जी को समर्पित करने चाहिए, इनसे ही हमें व्रत उपवास खोलना चाहिए। साथ ही आप सभी को आवश्यक रूप से ककड़ी, खीरा और मौसमी फल जो भी आपके पास हो वह समर्पित करें। सामग्री आप ले लीजिएगा और व्रत की किताब जरूर से पढ़िएगा। इस दिन भले ही सोलह सामग्री लें सुहाग की या कम भी लें तो भी आप सभी माता गौरी को सुहाग सामग्री जरूर से समर्पित करेंगे। इन चीज़ को आप नोट डाउन करते हुए चलिएगा। यह माता गौरी को सोलह भी और पाँच तो कम से कम समर्पित कीजिएगा ही, बहुत शुभ इसे माना जाता है। यह आपको सामग्री रखनी है, मौसमी फल, ड्राई फ्रूट जो भी आपके पास है जैसे भी है सारी चीज़ें रख लीजिए। इत्र, दुर्वा, यज्ञोपवीत साथ के साथ बेल पत्र और जो फूल महादेव को प्रिय हैं, पीले रंग के कनेर के वह रख लीजिए। वस्त्र रूपी कलावा सास को देने के लिए अगर आपके बायना निकाला जाता है तो साड़ी वगैरह आप रख लीजिए। इससे ज़्यादा भी सामग्री आप ले सकते हैं। छोटा सा यज्ञ के लिए आप संविधा ले सकते हैं या आप जो भी चीज़ प्रसाद स्वरूप समर्पित किए हैं वह भगवान जी को चढ़ाएँगे और साथ ही इसमें हवन आप कपूर से कीजिएगा। भगवान जी के नाम मंत्र का स्मरण करने के लिए यह सामग्री आप पूजा की थाली में रख लीजिए। अब इससे ज़्यादा आपके क्षेत्र के अनुसार जो चीज़ रखी जाती है वह रखिएगा। पूजा में प्रत्येक महिला और सुहागिन जो कुंवारी लड़की हैं और महिलाएँ हैं वह सुहाग की सामग्री में चूड़ी, बिंदी और महावर साथ के साथ बिछिया ज़रूर से समर्पित करिएगा, रखिएगा। बहुत शुभ और श्रेष्ठ फलों की प्राप्ति में सहायक माना जाता है। दो दीपक रखकर आप कपूर इत्यादि भी पूजा सामग्री एकत्र अभिषेक कर लीजिए। बहुत शुभ और श्रेष्ठ यह पूजा है जो कि उत्तम घर, वर, पुत्र रत्न की प्राप्ति और जीवन में रोग, कर्ज इत्यादि से मुक्ति देने के लिए मानी जाती है। तो इस तरह से यह पूजा की सामग्री है। अपना मांग भरने का जो सिंदूरा होता है जिससे आप मांग भरते हैं, वह भी आप जो है पूजा के स्थल पर रख लीजिए ताकि माता गौरा को आप सिंदूर समर्पित करें और बाद में माता गौरा से सिंदूर आप ले सकें। इस तरह से यह पूजा संपूर्ण सामग्री मैंने आपको दिखाई है। आप इनमें से कुछ चीज़ें अपने क्षेत्र के अनुसार रखिएगा और अपनी पूजा परिपूर्ण करने का प्रयत्न कीजिएगा। यह बहुत बड़ी पूजा मानी जाती है और बहुत श्रेष्ठ पूजा यह कही गई है। इसमें शिव पार्वती और गणेश जी महाराज का, खासतौर पर महादेव का पूजन किया जाता है विधि विधान से, जो कि रोग, कष्ट, संकट, पीड़ा से मुक्ति देने के लिए कहा जाता है। वीडियो उचित उपयोगी रहती हैं और हरतालिका तीज की कौन सी वीडियो आप मुझसे देखना समझना चाहते हैं, मुझे कमेंट्स के द्वारा बताएँ।